हलो माई डियर्स मैं हून इसाम और आज हम आपको बताने वाले हैं कि excel में जो excel की page होती है proper तरीके से बहुत लोग को printing करने में problem आती है ऐसे कई लोग के complaints और कई लोग के comment section में ऐसे comments आया है कि printing पर एक video बना दी जाए तो आज मैं video आपको printing करना सिखाऊंगा कि किस तरीके से हम excel file को print out कर सकते हैं तो देखें अगर मान लिजी कि आपके पास कोई भी matter है तो सबसे पहला जो आपका काम होता है आपको क्या करना है आप बहुत ध्यान से देखेगा तब ही आप एक चीजों को समझ पाएंगे और आप अपने page को waste के बगर अच्छा सा print out कर पाएंगे लेकिन अगर आपको सही जानकारी रहेगी तो आपका एक भी page बरबाद नहीं होगा और आप proper तरीके से excel sheet को print कर पाओगे तो चलिए कुछ चीजे हैं जो basic चीजे हैं जिसको समझना बहुत जरूरी है इसी चीज के वज़े से लोग की print out में थोड़ी से problem आती है तो देखें जब भी excel sheet आपका मालजी sheet है और हमें केवल यही इतना matter print out निकालना है तो आपको देखें सबसे पहला काम क्या करना होता है आप इस matter को selection में लेंगे इस तरीके से select कर लेंगे जितना matter आपको चाहेज़े लेंगे यहाँ पर हमने एक line extra भी select कर रखा वो भी selection करेंगे select करने के बाद में सबसे पहला क्या करेंगे आप जो है यहाँ पर आएंगे यह जो border वाला option है और यहाँ पर देखिए all border वाले option पर click कर देंगे इस तरीके से आप क्या करेंगे पहले तो आप border लगा ले जिससे क्या होगा कि एक line जो है वो dark color की line print out में आए पहला काम आपको यह करना है दूसरा काम आपको क्या करना है सीधा control p button दबाने जब भी आप control p button दबाएंगे तो देखिए यहाँ पर इसका preview दिखा रहा है कि यह आपका एक page है land escape और यह इतना matter आपका print out होके clear आएगा लेकिन बात आती है कि अगर यह जो matter है हम चाहते हैं कि पर आपको लगता है कि हमारा पेज जो है land escape में रहेगा तो आप land escape करिए अगर आप खड़ा page प्रिंट आउट करना चाहते हैं तो पोट्रेट कर सकते हैं तो हमने यहां land escape select कर रखा है और यहां पर हमने adjust to 200% normal size कर दिया ओके अब देखते हैं कि थोड़ा सा size देखिए यहां पर encouragement हुआ है फिर से आते हैं और इसका size अपकी बार यहां से हम थोड़ा सा encouragement और करते हैं और इसको 200 के बजाए यहां पर 200% screen कर दे रहे हैं आप देखिए कि एक page में यह कितना proper तरीके से जो है set हो गया है लेकिन अगर हम चाहिए रहे हैं देखिए यहां पर थोड़ा सा matter up कटने लगा है तो इस तरीके से हम फिर से इसकी adjustment थोड़ा सा कम करते हैं जिसे यहां पर 230 कर दिये तो देखिए इस तरीके से हमारा size थोड़ा सा कम होगा उसके बाद आपको क्या करना है जब भी आप print में आए तो यहां पर दीखिए print active seat लिखा होता है इसको आपको क्या करना है print selection पर क्लिक करेंगे तो इससे क्या होगा जो चीजे आपने select कर रखी केवल वही चीजी print out होके निकलेगा और यहां पर land escape हमेशा select करें अगर आपको बेड़ा page निकालना है अन्यता आप portrait पर क्लिक करेंगे तो देखिए why matter इस तरीके से print हो जाता है गलती से देखिए आधा से जाधा matter इधर वाला आपका cut गया क्योंकि यह page जो है वो land escape में था और हमने जैसे यहाँ पर portrait select कर दिया तो देखिए हमारा matter किस तरीके से छपके आएगा जिसमें आधा matter cut जाएगा तो यहाँ से इसको portrait करेंगे लैंड escape कर लेंगे और यहाँ से बात आत है कि अगर माल लीजिए कि आपका इसी तरीके का page 10 page है और 1 से 10 तक आपको निकालना है तो आपको क्या करना है यहाँ पर number of page डालेंगे कहां से कितना निकालना यह आप डाल सकते है तो इससे कहोगा कई page एक साथ निकल जाएगा number wise और copy के इसाब से अगर इसी page को 10 copy में copy यहाँ पर 10 लिखेंगे direct तो 10 page print out होके आएगा और सबसे खास बात होती है कि आपको यहाँ पर printer select करना है जो कि आप जानते हैं यहाँ पर printer select नहीं है आप printer का नाम जो भी है printer use करते हो तो ध्यान रखना है कि इस area में printer जहाँ पर लिखा होता है वहाँ पर printer आपका show होना च जीए उसके बाद आपको simply print पर क्लिक करना है तो print out छपके निकल के आएगा चलते है कुछ चीज़े हम और समझते हैं देखे अगर माल लिजी कि हमने selection नहीं किया और current यहाँ पर हमने control P button दबाया अब देखे यहाँ पूरा blank दिख रहा है क्यों क्योंकि यह पूरी seat आगई तो seat क्या होता ना seat क्या होता selection हमने यहाँ पर देखे selection लगा हुआ है अब यहाँ पर हम कर दे रहे active seat तो देखे यह पूरी seat आएगी अगर यहाँ पर selection लगा देगे तो cable क्या होगा selection वाला seat आएगा अगर यह workbook लगा देगे print entry workbook तो पूरा workbook चापेगा आप सोची workbook बह जब भी आप print करें तो पहले तो range को select करें देखिए ये जो area है जिसको आपको print करना था ये जो area है ये आपको select करना है सबसे पहले उसके बाद में print वाले option पर आना है और जैसे print वाले option पर आएंगे तो देखिए यहां पर भी कुछ चीजे हलकी सी cut रही है तो हम क्या करेंगे यहां से मिसको पढ़े तो अर्जेस्ट करेंगे किसे page setup में और यहां पे लगाएंगे print selection क्या लगाएंगे print selection तो आपको ध्यान लखना print selection होना चाहिए और landscape होना चाहिए उसके बाद में आप यहां पे adjustment को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अब देखिए यह पूरा page complete यहां तक हमारा इसमें चपके आ गया web camera तक चल के देखते हैं कि क्या web camera तक था तो देखिए last heading जो हमारी web camera है अब देखिए इस से पहले क्या होता इस speaker तक क्यो ला रहा था तो पूरे page को यहां पे देखिए dotted ओले option आ गया है इस तरीके से यह page आपका पूरा landscape में चप जाएगा कैसे केवल आपको करना है print में आना है क्योंकि चापने से पहले क्या कर तो इधर preview दिखा देता है आपको बस दो चीज़े ध्यान रखने यहां पे print selection select कर लेना है और landscape A4 अगर आप बेडा चापना चाहते हैं तो और अगर यही चीज़ आप खड़े में चापना चाहते हैं तो आपको portrait करना होगा लेकिन portrait जब आप करेंगे तो आपके कुछ हिस्सा जो है next page में आ जाएगा या फिर आप पहले से ही page को set कर लें वो matter उसके हिसाब से नीचे set कर लें clear या फिर आप zooming औगरा थोड़ा सा करके adjust कर सकते हैं जैसे page setup में आ है यहां से आप zoom गटा सकते हैं जैसे mileage हमने बहुत ज़्यादा कम कर दिया अब आप देखेंगे तो देखें कुछ चीज़ी यह a4 में ही वही webcam लास्ट में था यानि यह landscape में पेज में था लेकिन हम portrait में भी उसको निकाल सकते हैं लेकिन क्या होगा size में काफी ज़्यादा कमी आ जाएगी तो इस तरीके से हम excel page को आसानी से print out कर सकते हैं प्रिंट सेलेक्शन के मदस्से बहुत सारे लोग क्या होता है control पी बेटन प्रेस करते हैं और ध्यान नहीं देते हैं केवल नमबर आप पेज डालके ok कर देते हैं उससे क्या होता है कि उनकी यहाँ पे लगी होती print active seat जिससे क्या होता पूरा seat वो print करने start कर देता है और लगातार एक के बाद पूरी seat print कर देता है जिससे की काफी जादा page का नुकसान होता है लेकिन अगर आप यहाँ पर print जो है selection select करके अगर आप print करते हैं और जो area आपने select कर रखा है तो केवल वही print out निकलेगा मैं उम्मीद करता हूँ आपको यह video पसंद आया तो page को follow करें और video को like करें वीडियो को दूसरों तक जरूर से करें नेक्स्ट वीडियो के लिए आप बेल आइकन को सुरूर प्रेस करें दर निवार तुर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में